जय हिंद। उम्मीद करते हैं कि bpsc tre 2.0 जिन भी कैंडिडेट का 7 दिसंबर से एग्ज़ाम है, लगातार रिवीजन और प्रैक्टिस में लगे हुए होंगे और बेहतर तैयारी चल रहा होगा आपका। और इसी तैयारी को और धार देने के लिए कल यानी रविवार को सुबह <clears throat> 7 बजे से 9 बजे तक, इसमें 6 बजे लिखा हुआ है, 7 से 9 मॉर्निंग में, कितने बजे? 7 से 9 एम सुबह आपका गंगा घाट पे, गंगा घाट पे कहाँ? तो patna college के पीछे kadam ghat या काली घाट उसको बोल सकते हैं, एक मेगा टेस्ट का आयोजन प्लेटफॉर्म के द्वारा किया गया है, कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट में। और उसमें लगभग 6 सब्जेक्ट का हम टेस्ट ले रहे हैं। तो जो भी स्टूडेंट पटना में रहते हैं, चूँकि ये लास्ट टेस्ट होगा तो चूँकि अधिक से अधिक भीड़ में आप जब टेस्ट देंगे तो ऐसे ही कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा आपका बढ़ेगा और एक्चुअल कंपटीशन क्या है आपस में या एक्चुअल आपका स्ट्रेंथ क्या है वो आपको पता चलेगा। और लगातार आप उसके बाद रिवीजन कर करके और बेहतर परफॉर्मेंस देने का आप प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें 6 to 8 math and science, 6 to 8 social science, 9 tenth history polity, 9 tenth math, 9 tenth science और 9 टेंथ इंग्लिश, इतने पेपर का टेस्ट होना है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मॉर्निंग में 7 से 9 patna college के पीछे kadam ghat पर। और दूसरा क्या कि आपका एडमिट एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहा है। अब भी, भी बहुत सारे बच्चे लगातार फ़ोन करते हैं, लगातार मैसेज करते हैं, लगातार आके मिलते हैं सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन को लेकर के, खास करके सोशल साइंस जिनका है वो ज़्यादा ही परेशान दिख रहे हैं। और हम एक बार फिर से आपका क्लियर कर देना चाहते हैं कि जो भी स्टूडेंट खास करके 6 टू 8 का पहले चर्चा करते हैं, 6 टू 8 में आपका कोई भी दो पेपर का कॉम्बिनेशन बन रहा था जिसके आधार पर 6 टू 8 में फॉर्म भरने की एलिजिबिलिटी बनी, चाहे आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी, इसके अलावा home science, psychology, sociology, commerce, कोई भी आपका पेपर दो पेपर था तो आप 6 टू 8 में आप फॉर्म भर सकते थे, बशर्ते सीटेट या बीटेट पेपर 2 पास आप हों, ग्रेजुएशन साथ में हो। तो सवाल ये उठता है कि कॉमर्स वाले कैंडिडेट हमेशा पूछते हैं फ़ोन करके कि सर हमारा कॉम्बिनेशन क्या होगा, या सोशलॉजी, साइकोलॉजी, या होम साइंस वगैरह जिनका पेपर रहा है, तो उनको भी लगता है कि हमारा कॉम्बिनेशन क्या होगा, क्या हमको यही हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी चार पेपर में से दो पेपर हमको भी चूज करना है। तो निश्चित रूप से ये सभी के लिए सिमिलर है। आपका इसमें से कोई भी पेपर रहा हो, लेकिन आप जब एग्जाम देने के लिए जाएंगे और अभी एडमिट कार्ड जब डाउनलोड करेंगे, उसमें दो ऑप्शन आपको पूछा जाएगा कॉम्बिनेशन का, तो उसमें आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी में से दो पेपर का चयन करना है, जिसमें एक इतिहास या भूगोल जरूर होना चाहिए, बाकी दूसरे पेपर के साथ कॉम्बिनेशन आप बना सकते हैं, चाहे तो इतिहास और भूगोल दोनों भी आप रख सकते हैं। और बहुत सारे छात्रों का इसमें क्वेरी रहता है कि सर हमारा ऑनर्स पेपर रखना जरूरी है क्या, या हमारा ऑनर्स पेपर और सब्सिडी से बाहर का भी सब्जेक्ट हम रख सकते हैं। तो आप सोशल साइंस के चारों पेपर में से कोई भी दो पेपर आप चूज कर सकते हैं। ध्यान सिर्फ इस बात का रखना है कि पेपर वन में जो भी पेपर चूज किए हैं, चाहे वो हिस्ट्री हो या ज्योग्राफी हो, पेपर टू में कोई भी पेपर चूज किए हैं, चाहे पॉलिटिकल साइंस हो या इकोनॉमिक्स हो, जब आप क्वेश्चन वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में बनाएंगे तो सत्तर क्वेश्चन, तीस आपका लैंग्वेज, चालीस सामान्य अध्ययन के बाद पेपर वन और पेपर टू चालीस चालीस क्वेश्चन का कॉम्बिनेशन बनेगा। तो जो आपने अभी पेपर वन सेलेक्ट किया होगा वहां भी पेपर वन में वही क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, और पेपर टू में जो क्वेश्चन आपने सेलेक्ट किया होगा वही क्वेश्चन वहां पर आपको चूज करना है, यानी बनाना है। यहां पर अगर आप उल्टा पुल्टा कर देते हैं तो आपके साथ परेशानी बढ़ सकती है, क्योंकि कॉपी जांचने में फिर गड़बड़ी हो जाएगी, क्योंकि उसी हिसाब से वहां आपका ओएमआर जांच होगा। इस बात को ध्यान रखना है और यही चीजें नाइन टेंथ के लिए भी लागू होती है। तो उम्मीद करते हैं कि ये बातें भी आपको समझ में आई होगी। लेकिन कल आपको गंगा घाट आना है patna college के पीछे kadam ghat पर टेस्ट देने के लिए मॉर्निंग में सात से नौ। और जो पटना के बाहर के स्टूडेंट हैं जो टेस्ट देने के लिए यहाँ नहीं आ सकते हैं, तो platform by Navin Kumar Singh Telegram channel पर ये टेस्ट आपका उपलब्ध रहेगा। हम उपलब्ध करा देंगे आधे घंटे के बाद या एक घंटे के बाद। वहां से डाउनलोड करके आप प्रिंट आउट निकाल करके ईमानदारी पूर्वक टेस्ट आप बना लीजिएगा और आप मेरिट में खुद को जांचिएगा कि आपका रैंक कहाँ पहुंच पाया। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। और इसका डिस्कशन भी कल दिन भर चलते रहेगा Navin Kumar Singh यूट्यूब चैनल पर। धन्यवाद।